हेलो एवरीवन, मैं Sachin Vishwakarma. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए BSc agriculture 5th semester का cropimprovement first kharif crop का पुराना पेपर लेकर आया हूं। आइए देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो सबसे पहले इसमें आपका सेक्शन ए, सेक्शन ए में इसमें टिप्पणी पूछी गई थी जो कि निम्नलिखित हैं। इसमें प्रत्येक टिप्पणी जो है वो उसके दो मार्क्स दिए जाते हैं। तो सबसे पहला है कि इंट्रोग्रेशन हाइब्रिडाइजेशन यानी अंतर्मुखी संकरण, और बी है डोमेस्टिकेशन यानी ग्रामण्य, और अगली है जेनेटिक रिसोर्स यानी फसल आनुवांशिक संसाधन, डी है हाइब्रिड विगर संकरोज, ई है इमस्कुलेशन विपुंसीकरण, एफ है फीमेल गैमेटोफाइट मादा गैमेटोफाइट, और जी है साइटोप्लाज्मिक जेनेटिक मेल स्टेरिलिटी यानी कोशाद्रव्ययी आनुवांशिक नर बंध्यता, और एच है द्वितीयक gene pool, secondary gene pool. ये जो है आपकी आठ टिप्पणियाँ पूछी गई थी जो कि दो नंबर की हैं प्रत्येक टिप्पणी। और अगला आपका सेक्शन बी में जो है वो पूछा जाता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यानी लघु उत्तरीय प्रश्न। ये जो है तीन सौ शब्दों में लिखना रहता है और प्रत्येक क्वेश्चंस के आपको पाँच नंबर मिलते हैं। इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया था वो है name the various breeding methods used in self pollinated crop, how would you transfer dominant disease resistant gene using back cross method, explain with sketch diagram. इसकी जो हिंदी होगी वो होगी स्वपरागित फसलों की प्रजनन विधियों के नाम बताइए, बैक क्रॉस विधि द्वारा रोग रोधिता के लिए प्रभावी जीन का आप कैसे स्थानांतरण करोगे और रेखा चित्र द्वारा इसको समझाइए। अगला है discuss the multiple varieties in wheat यानी कि गेहूं में बहुक्रम किस्मों की विवेचना कीजिए। और अगला है चौथा number explain the centre of origin different species and races of jowar. ज्वार के उद्भव केंद्र, जातियों एवं प्रजातियों का वर्णन कीजिए। अगला है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि सेक्शन सी के अंतर्गत पूछा जाता है। इसमें आपको छह सौ शब्दों में आंसर लिखना रहता है और ये बारह नंबर का है, इस पर आपको बारह अंक मिलते हैं। इसका जो क्वेश्चन है वो है कि describe the botanical description, describe the botanical description, breeding objective, breeding method and economic importance of groundnut यानी मूंगफली के वानस्पतिक विवरण, प्रजनन उद्देश्यों, प्रजनन के उद्देश्यों, प्रजनन विधियों एवं आर्थिक महत्व के का उल्लेख कीजिए। अगला है सात number discuss the evaluation artificial hybridization and breeding objective of rice in detail. धान के विकास, कृत्रिम संकरण एवं प्रजनन के उद्देश्यों को विस्तार में बताइए। ये हो गया सातवां। अगला है आठवां number describe the briefly various method Describe the briefly various breeding methods used for improvement of maize. मक्का में सुधारों हेतु, सुधार हेतु विभिन्न प्रजनन विधियों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। अगला है नौ number, write short notes on following, यानी इस पर जो है शॉर्ट नोट टिप्पणियाँ लिखनी है। नौवां क्वेश्चन में तीन टिप्पणियाँ दी गई हैं। पहला है टाइप ऑफ जर्मप्लाज्म, यानी जनन द्रव्य के प्रकार। दूसरा है pure line and their uses, यानी शुद्ध वंशक्रम एवं और उनका उपयोग। सी है कॉन्सेप्ट आइडियोटाइप, यानी आइडियोटाइप अवधारणा क्या है, आइडियोटाइप अवधारणा क्या है। तो ये क्वेश्चंस जो है पूछे गए थे। तो आप लोग इसी प्रकार से अपनी तैयारी जो है कर सकते हैं और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।